Hello everyone and welcome to the channel of KV TEACHERS GUILD. So students, today in this video we are going to start a new chapter of class 3rd EVS which is drop by drop. Drop मतलब बूंद बूंद। किसकी बूंद की बात हो रही है? डेफिनेटली ड्रॉप ऑफ वाटर कहते हैं, जैसे कि पानी की एक एक बूंद कीमती है, every drop is precious. So उसके रिगार्डिंग ये चैप्टर है। सबसे पहले हम लोग NCERT से चैप्टर को रीड करेंगे, समझेंगे, NCERT के क्वेश्चन आंसर्स डिस्कस करेंगे। Then there will be another video जिसमें कि वर्कशीट के कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन आंसर्स जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं उनको देखेंगे। एंड then एक क्विज होगी जिसमें आपका टेस्ट होगा कि कितने अच्छे से आपने चैप्टर को समझा है। तो उन वीडियोज़ को मिस आप नहीं करें, उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। Now we are starting chapter 20, drop by drop. Madho lives in Bajju, a small village in Rajasthan. Madho Bajju में रहते हैं जो कि एक राजस्थान का छोटा सा गांव है। It is hardly a village, मुश्किल से वहाँ पर गांव दिखता है। All you can see is sand all around. गांव तो दिखता ही नहीं है, आप देखेंगे चारों तरफ आपको सैंड ही दिखाई देगी, सिर्फ रेत। One can see some houses when the sand does not blow. अगर हवा नहीं चल रही है, सैंड ब्लो नहीं हो रही है, धूल नहीं उड़ रही है, तो आपको कुछ हाउसेज वहाँ पर दिख सकते हैं, नहीं तो चारों तरफ धूल और जो रेत है वही दिखता है। Everyone in Madho's family is upset. सब माधो की फैमिली में बहुत अपसेट है। Every summer there is water scarcity in the place. Scarcity मतलब होता है कमी। हर समर में वहाँ पर वाटर स्केर्सिटी रहती है, पानी की कमी रहती है। This year it is worse, और इस साल तो और भी वर्स कंडीशन है, और भी बुरी कंडीशन है। It did not rain at all, बिल्कुल भी बारिश नहीं हुई है। His mother and sister have to walk a longer distance to fetch water. उनकी मदर को और सिस्टर को माधो की बहुत दूर तक लंबी डिस्टेंस ट्रैवल करनी पड़ेगी वाटर फेच करने के लिए, पानी लाने के लिए। As the nearby pond has also dried, क्योंकि आसपास के जो पॉन्ड थे वो भी ड्राई हो गए हैं, सूख गए हैं। Each day they spend hours just to get 4 pots of water. हर रोज़ उन्हें घंटों लग जाते हैं सिर्फ 4 पॉट, 4 जो घड़े हैं वो पानी लाने के लिए। While walking on the hot sand, their feet burn and blisters just cannot be avoided. जब वो वॉक करते हैं गर्म सैंड के ऊपर, रेत के ऊपर, तो उनके पैर बहुत जलते हैं और ब्लिस्टर्स छाले पड़ जाते हैं पैर में, उनको आप अवॉइड कर ही नहीं सकते। आप जानते हैं रेत जो है, सैंड बहुत जल्दी गर्म होती है और बहुत ज़्यादा गर्म होती है, और आप देखेंगे कि लेडीज़ यहाँ पर बहुत दूर तक उनको पानी लेने के लिए जाना पड़ता है। इतनी डिस्टेंस आप ट्रैवल करेंगे वो भी कांस्टेंट इतने गर्म रेत पर, तो ब्लिस्टर्स आ जाते हैं पैरों में। Next is when the train carrying water comes they are very happy. जब ट्रेन आती है पानी लेके वो बहुत खुश होते हैं। आप जानते होंगे राजस्थान के कई डिस्ट्रिक्ट्स में जहाँ पर कि समर्स में, गर्मी में पानी की कमी होती है, वहाँ पर स्पेशल ट्रेन्स चलाई जाती है जो पानी लेके जाती है वहाँ के लोगों के लिए। Madho's father goes to fetch water in his camel cart. वो अपने कैमल कार्ट में अपनी जिस ऊँट गाड़ी लेकर जाते हैं पानी लेने के लिए ट्रेन से। But this does not happen often, लेकिन ये ज़्यादातर नहीं होता है। अब ऐसा नहीं है कि रोज़ ही ट्रेन आ रही है, बहुत कम ऐसा होता है। People keep waiting days and days for water, लोगों को कई दिनों तक पानी का वेट करना पड़ता है। Some people collect rain water, कुछ लोग पानी जो रेन का पानी है जब बारिश होती है उसको इकट्ठा करते हैं। This is done by a special method, इसके लिए एक अलग से स्पेशल मेथड है। बाय मेकिंग टैंक्स, टंका जिनको कहते हैं। Do you know what a tanka and how it is built? अभी देखेंगे हम लोग कि ये देखिए टंका कैसे बनता है और क्या होता है। टू बिल्ड अ टंका, अगर आपको एक टंका बनाना है, a pit is dug in the courtyard and it is made पक्का। आप अपने कोर्टयार्ड में आंगन में एक वो डग कर लीजिए, पिट गड्ढा डग कर लीजिए और उसको पक्का बना लीजिए। देखिए यहाँ पर अंदर गड्ढा किया हुआ और उसके ऊपर ढक्कन भी ढक दिया है। The tanka is kept covered with lid, ढक्कन से उसको ढका रहना होता है क्योंकि इसके अंदर पानी इकट्ठा होता है, अदरवाइज वो डर्टी हो सकता है बाहर की धूल से। The roof of the house is made sloping, roof जो है उसको थोड़ी सी स्लोपिंग बनाते हैं, थोड़ी तिरछी बनाते हैं, so that rain water collected here, ताकि पानी वहाँ पर इकट्ठा हो जाए, and flows through a pipe into a tanka, और इस पाइप से लेके वो टंका तक पहुँच जाए। पानी छत के ऊपर गिरता है, रूफ को थोड़ा सा इधर की तरफ झुका हुआ होता है, वो पानी पूरा पाइप में जाता है, पाइप से पानी फिर यहाँ से होके अंडरग्राउंड जो आपका टंका है उसमें जाता है। फिर अगर आपको पानी की कमी है आप लिड खोल के और वहाँ से ले सकते हैं, और उसको पक्का बनाया जाता है ताकि ऐसा ना हो कि पूरा पानी जो अर्थ है वही सोक कर ले। Okay, rain water collected, okay, a sieve is attached to the mouth of the pipe so that no dirt goes into the tanka. जो पाइप है उसके मुंह पर एक सीव लगा दिया था। सीव होती है एक छलनी जैसा होता है, इसमें बहुत बारीक छेद होते हैं ताकि सिर्फ पानी ही अंदर जा सके और कोई डर्ट अगर मान लीजिए छत से वो जा रही है तो वो वहीं पर रुक जाए। Okay, this water is used for drinking after it is clean. उसके बाद साफ करने के बाद इस पानी को आप पी भी सकते हैं। Sometimes Madhav is allowed to take water from one of the tanka of the village. कई बार माधव जो है गांव के जो टंका है वहाँ से एक दो बार पानी भी ले आता है। Think what are the difficulties people face due to scarcity of water. पानी की कमी की वजह से लोगों को क्या-क्या डिफ़िकल्टीज होती है। तो आप वाटर के यूजेस बहुत अच्छे से पढ़ चुके हैं, ड्रिंकिंग के लिए, for washing clothes, for cleaning, है ना, for bathing, for cooking food, इन सब के लिए पानी यूज़ होता है। तो पानी नहीं होगा तो क्या होगा, these activities definitely will be suffered. आपको पीने के लिए नहीं मिलेगा, नहाने के लिए नहीं मिलेगा, है ना, बेसिक जो एक्टिविटीज़ हैं उनके लिए भी पानी आपको नहीं मिल पाएगा। और क्या होता है कि जब आप, अ, गंदा पानी पीते हैं, क्योंकि एंड में आपको वही करना पड़ेगा जब इतनी कमी होगी, तो बहुत सारी डिजीज़ भी हो जाती है। आपको कुछ वाटर बॉर्न डिजीज़ के नाम भी पता होना चाहिए यहाँ पर। जैसे मैं दो बता देती हूँ, एक तो कॉलेरा, इसका नाम आप याद रखेंगे, और एक है टाइफाइड। टाइफाइड बुखार हो जाता है ना, ये हमारी दो वाटर बॉर्न डिजीज़ है जो कि गंदा पानी पीने से होती है, तो ये बीमारियाँ भी आपको हो सकती है।
पहला क्वेश्चन है, from where do the people in Madho village water for drinking? जो माधो के गांव के जो लोग हैं वो पीने के लिए पानी कहाँ से लाते हैं? तो फ्रॉम the pond, जैसा हमें बताया हुआ है कि वो सूख जाता है अगर, तो वो भी बहुत दूर है, सूख जाता है तो फिर उनको काफ़ी डिस्टेंस तक जाना पड़ता है लेने के लिए, या फिर एक और ऑप्शन है टंका, ये दोनों। Who fetches water in Madho's house? Madho के घर में कौन फेच करता है, पानी लेके आता है? हर सिस्टर या फिर उनकी मदर। और अगर वो आती है, ट्रेन आती है उसकी, तो उनके फादर जाते हैं, father, mother and sister. Next is water collected in tanka is mostly use for drinking. टंका में जो पानी इकट्ठा होता है वो मोस्टली पीने के लिए यूज़ होता है, ऐसा क्यों? Because water in tanka is clean, it is clean water. जैसे हमने देखा कि पहले क्लीन, उसको पहले सीव छलनी लगाकर उसको फिल्टर भी किया जाता है, it is filtered, filtered and covered, और कवर भी है वो, तो उसको आप बॉयल करके फिर यूज़ कर सकते हैं। क्लीन है पानी इसलिए पीने के लिए यूज़ किया जाता है। Is rain water collected in your house as well? या आपके घर में भी पानी इकट्ठा होता है, ये तो आप ही को बताना है। Can there be any other method for collecting water? क्या कोई और भी तरीका हो सकता है पानी इकट्ठा करने का? बिल्कुल, आप बकेट्स में इकट्ठा कर सकते हैं, ड्रम्स, टैंक्स में इकट्ठा कर सकते हैं। टैंक जो प्लास्टिक टैंक या फिर सीमेंट के होते हैं घर के ऊपर, है ना, उनको रूफ टॉप के ऊपर बनाइए, खोल दीजिए जब बारिश होती है, फिर बंद कर दीजिए। वो पीने के लिए तो नहीं यूज़ होगा बिल्कुल, because direct आ रहा है, बट आप वेरियस एक्टिविटीज़ में उनको यूज़ कर सकते हैं। ओके, चलिए आगे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जस्ट लाइक माधव, माधव की तरह ही Sonal also face water scarcity in her house. Sonal को भी अपने घर में पानी की कमी जो है वो फेस करनी पड़ती है। She live in Bhavnagar, वो भावनगर में रहती है। Water is supplied only for one and half hour in a day. दिन में सिर्फ for half an hour, sorry not one, आधे घंटे के लिए सिर्फ पानी आता है। All the people of the area depends only on a single tap. Okay, एक ही टैप है, सिर्फ एक ही नल है जिसपे पूरा का पूरा एरिया डिपेंड करता है और उसमें भी सिर्फ आधे घंटे के लिए पानी आता है। Can you imagine what happen? क्या होता होगा, लंबी क्यू लाइंस लगती होगी, लड़ाई होती होगी। Sonal is determined to take water from the tap. Sonal बहुत डिटर्मिन्ड रहती है कि उसको पानी से बहुत पक्की रहती है कि पानी मुझे लेके ही आना है। Whenever she gets a chance she fill her bucket even if it is just drop by drop. जब भी उसको चांस मिलता है वो अपनी बकेट भर लेती है, भले ही बूंद बूंद पानी क्यों ना आ रहा हो। Let us find out how many drops will fill a bowl और अ मग। चलिए पता करते हैं कि कितने ड्रॉप्स मिलके एक बाउल को या फिर एक मग को भरेंगे। सबसे पहले आपको यहाँ पर दिया हुआ है कि how many drops of water will fill this spoon, कितने ड्रॉप्स पानी की स्पून भरेगी, ये आपको खुद करना है। कितनी स्पून से फिर एक बाउल भरेगा, कितने बाउल से फिर एक मग भरेगा, कितने मग से फिर एक बकेट बनेगी। This you have to do yourself. I think, uh, twelve to fifteen drops मिलके ये भरेगा, फिर I think, uh, fifty approx चम्मच मिलके ये भरेगा। तो ये आप खुद करेंगे और इसको फिल करेंगे टेबल को।
Have you seen how we got so water drop by drop? क्या आपने कभी देखा है कि ड्रॉप बाय ड्रॉप से कितना पानी हो सकता है, बन सकता है? कई बार देखिए पानी कम आ रहा है, आप खोल दीजिए तो बूंद बूंद से ही, कहते हैं ना, आपने कहावत भी सुनी होगी, बूंद बूंद से घड़ा भरता है। तो एक बकेट आप रख दीजिए तो वो शाम तक आप देखेंगे भर जाएगी। Just think if a tap leaves, uh, leaks even drop by drop, सोचिए कि अगर एक टैप है जो लीक कर रहा है, उसमें से बूंद बूंद पानी गिर रहा है, how much water would be wasted, तो कितना पानी वेस्ट होता होगा। The picture shows you something similar, ये पिक्चर में आपको वही दिखाया जा रहा है। देखिए यहाँ पर बूंद बूंद गिर रही है, पानी वेस्ट हो रहा है, ये बच्चा ब्रश कर रहा है और यहाँ पर टैप खुला हुआ है। Can you think of ways of saving water, क्या आप कुछ तरीके बता सकते हैं जिनसे कि आप पानी को बचा सकें? आप क्या कर सकते हैं? सबसे पहले तो यही करना है जो यहाँ पर दिखाया हुआ है, वो नहीं करना है। Never leave, never leave a water tap open, tap को कभी भी खुला मत छोड़िए। उसके बाद वाइल ब्रशिंग टीथ, जब आप टीथ ब्रश कर रहे हैं, फिर taking bath, use shower to take bath, shower use करिए, sorry don't use shower, bucket use करिए, डोंट यूज़ शावर। शावर से आप जानते हैं बहुत पानी वेस्ट होता है। Shower while taking bath, use bucket instead while taking bath. नहा रहे हो तो, अ, यूज़ बकेट, बकेट यूज़ करिए क्योंकि उससे पानी कम वो होता है। Okay, next, if you are brushing your teeth या फिर taking bath, do not leave tap या फिर शावर रनिंग, उसको खुला मत छोड़िए। एंड, uh, कोई भी अगर बच जाता है, reuse water, this is also important. First तो पानी खुला नहीं छोड़ना है, उसके बाद, uh, शावर में नहीं नहाना है, रीयूज़ करना है। रीयूज़ कैसे? अगर आपने किसी उसमें कपड़े धोए हैं तो you can reuse, uh, to give it to water, watering plants के लिए आप उसको यूज़ कर सकते हैं, है ना। अनयूज्ड वाटर जो है उसको भी पानी उसमें, अब कोई पानी ख़राब हो गया, कुछ गिर गया मान लीजिए, ऐसा नहीं कि आप उसको गिरा दीजिए, उसको पौधों में डाल दीजिए, तो पानी को इस तरीके से वेस्ट नहीं करना है। रिसाइकल तो खैर इतना नहीं होगा, तो तीन पॉइंट्स आप ये लिख सकते हैं अगर एग्जाम में आता है तो। नेक्स्ट है, have you seen water flow flowing unnecessarily in your home या फिर स्कूल और एनी अदर एरिया, कहीं पर आपने देखा है कि पानी बह रहा हो, कहाँ पर? पिक्चर देखिए, नेक्स्ट पेज पर डिस्कस करिए। Can the, can we use the water that has been use for one person for something else? एक बार जो पानी यूज़ हो गया, क्या आप तुम उसे दूसरे तरीके से यूज़ कर सकते हो? तो देखिए क्या हो रहा है यहाँ पर, अब ये बहुत दूर से पानी ला रही हैं तो इनको पता है कि पानी की इंपॉर्टेंस क्या है। सबसे पहले ये बैठकर यहाँ पर उसमें नहा ली, एक जो, अ, इनका पॉट वाटर था नीचे ये रखा हुआ है, सारा पानी उसमें इकट्ठा हो रहा है, फिर इससे इन्होंने अपनी काउ जो है उसको नहला दिया, तो रीयूज़ हो गया ना वाटर एक से ज़्यादा काम के लिए। अब आपको ड्रॉ करनी है लाइन डिफरेंट कलर से, show which work will be done after the other so that same water can be reused. आप क्या काम करेंगे कि सेम वाटर आप रीयूज़ कर सकें। जैसे कि सबसे पहले वॉशिंग हैंड्स और फेस, आपने अपना हाथ और फेस धोया, उसके बाद जो पानी है उसको आप कहाँ यूज़ कर सकते हैं, उसके बाद आप उसको टॉयलेट में यूज़ कर सकते हैं। वॉशिंग क्लोथ्स, आपने कपड़े धोए, उसको आप फ्लोर मॉप करने के लिए यूज़ कर सकते हैं, और फ्रूट्स धो के आप उनको प्लांट्स में डाल सकते हैं।
Next is you have given some suggestion to reuse water. कुछ सजेशन आपको ऊपर दिए गए, मुंह धोइए तो उस पानी को फिर टॉयलेट में यूज़ कर लीजिए, कपड़े धोइए तो उससे मॉप कर लीजिए, फ्लोर साफ कर लीजिए, फ्रूट्स धोया है तो उसको पानी उसको दे दीजिए पौधों को। People use this method only under condition when there is scarcity of water. ये तो बिल्कुल सही है, पानी की कमी होती है तो ही हम ये करते हैं। पानी अगर आपके पास काफ़ी है तो कोई नहीं सोचता वाटर को रीयूज़ करने के लिए। Do you know one of the reason for scarcity of water is because people waste it. आप जानते हैं कि स्केर्सिटी ऑफ वाटर क्यों होती है? क्योंकि पीपल, लोग जो है वो वेस्ट करते हैं। अभी आपके पास पानी है तो आप वेस्ट करें, जब नहीं रहेगा तब आप ये सोचेंगे। Just think how good it could be if everyone got water. कितना अच्छा होता अगर सबको पानी मिलता। सो दैट्स ऑल स्टूडेंट्स, ये था हमारा चैप्टर। होपफुली जो वाटर की इंपॉर्टेंस आपको बताई हुई है वो आपको समझ में आ गई होगी। So thank you so much for watching and very soon इसकी वर्कशीट और क्विज भी आई विल अपलोड, उसके लिए आप वेट करेंगे।